जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आप सभी को बता दें, CRPF के तरफ से नई भर्ती जारी कर दिया गया है और इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आप सभी यहां पे देख सकते हैं, जो कि आज जारी किया गया है, यानी कि 4 अक्टूबर को इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन आया है और इसकी लास्ट डेट 25/10/2021 तक रहने वाला है। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाले हैं इस भर्ती के बारे में। अगर आप सभी भी टेंथ पास है तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट जानकारी इसके बताएंगे कि क्या इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और कौन-कौन से स्टूडेंट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो में आप सभी बने रहिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो कि CRPF के तरफ से जारी किया गया है। और यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि इसमें जो मेल कैजुअल लेबर स्किल्ड या अनस्किल्ड ऑन डेली बेसिस, यानी कि आप सभी को बता दें कि इस वैकेंसी के अंतर्गत जो आपका सैलरी होगा वह डेली बेसिस पर होगा और ये वैकेंसी में किसी भी प्रकार का आपका एग्जाम नहीं होने वाला है। यहाँ पर देख सकते हैं इंटरव्यू आपका होने वाला है जो कि बोर्ड ऑफ ऑफिसर ऑन 27/10/2021 यानी कि CRPF के तरफ से जो है आपका इंटरव्यू लिया जाएगा, जो कि 27 अक्टूबर 2021 को यहाँ पे 11 बजे देख सकते हैं समय दिया गया है। और ये इंटरव्यू आपका 31 B N C R P F Mayur Vihar phase 3 new Delhi, ये इसका एड्रेस है। और यहाँ पे दिया गया है along with required educational and professional certificate and voter ID card या आधार कार्ड एंड अदर जो डॉक्यूमेंट है वो, यानी कि यहाँ पे आपको बता दें कि यहाँ पे जो है रिक्वायर्ड जो है educational and professional certificate and साथ ही साथ वोटर आईडी कार्ड या आधार कार्ड कोई भी है, और इसके अलावा जो आपके पास डॉक्यूमेंट है वे सभी लेकर जो है आपको इंटरव्यू में 27/10/2021 को इस एड्रेस पर शामिल होना है। इसके बाद यहाँ पे बात करें वैकेंसी के बारे में तो मेसन है और यहाँ पे देख सकते हैं सीवरमैन के लिए जो है आपका वैकेंसी है, यानी कि यहाँ पे दो जो है पोस्ट पर आपका वैकेंसी है और सभी में एक एक पोस्ट है। और यहाँ पे शिफ्ट बताया गया है कि 8 बजे से लेकर 18 बजे तक जो है आपको काम करना होगा। यहाँ पे शिफ्ट के बारे में जानकारी दिया गया है, यानी कि दो पोस्ट है, एक मेसन है और एक सीवरमैन के लिए जो है आपका वैकेंसी है। यहाँ पे पे स्केल के बारे में बताया गया है as per the rate fixed by Delhi government for skilled या अनस्किल्ड लेबर के लिए, यानी कि स्किल्ड या अनस्किल्ड के लेबर के लिए जो दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा सैलरी फिक्स किया गया है वही सैलरी आपको यहाँ पे डेली बेसिस के आधार पर दिया जाएगा। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आईटीआई जो है इस फील्ड में अगर आप सभी किए हैं, जो ये दो आपका वैकेंसी है इस फील्ड में अगर आप आईटीआई किए हैं तो आप इस फॉर्म को यानी कि इस भर्ती में भाग ले सकते हैं। इसका लास्ट डेट 25/10/2021 बताया गया है और एज लिमिट आपका मिनिमम 18 और मैक्सिमम 40 वर्ष रखा गया है, यानी कि 18 वर्ष मिनिमम और मैक्सिमम 40 वर्ष इसमें एज लिमिट रहेगा।
जो आपका इंटरव्यू होगा सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस को ग्यारह बजे जो है आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। टर्म एंड कंडीशन के बारे में बताया गया है कि ये जो है डेली बेसिस पर आपका जो है आपका सैलरी है और ये टेम्पोररी जो है आपका जॉब है, परमानेंट जॉब नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे बताया गया है कि ये जो है आप अगर जॉब करते हैं तो वहाँ पे अगर कोई भी गलती करते हैं या किसी भी प्रकार के यहाँ पर देख सकते हैं तो आपको तुरंत जो है टर्मिनेट कर दिया जाएगा जॉब से। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है, आप सभी पढ़ सकते हैं इसके बारे में, नो बेनिफिट अदर, यानी कि कोई अदर बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। और इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं जो पेमेंट है वो आपको जो है दिया जाएगा डेली बेसिस के आधार पर। और सिक्स डे आपको काम करना है, यानी कि छः दिन जो है आपको काम करना है और एक दिन आपका छुट्टी रहेगा। और इसके अलावा अगर नेशनल हॉलीडे या कोई भी हॉलीडे होता है तो आपको उसमें छुट्टी दिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं और काफ़ी सारे जानकारी दिया गया है कि अगर आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं वन वीक से ज़्यादा अगर आप सभी एब्सेंट करते हैं विदाउट परमिशन का तो आपको तुरंत टर्मिनेट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी सारे जानकारी दिया गया है। तो ये वैकेंसी आपको बता दें कि इंटरव्यू के बेसिस पर होने वाला है। इंटरव्यू के द्वारा इसमें सिलेक्शन किया जाएगा, जो कि दो पोस्ट पर आपका वैकेंसी है। तो अगर आप सभी इंटरेस्टेड है तो इसमें जो है जा सकते हैं सत्ताईस दस दो हज़ार इक्कीस को इस एड्रेस पर इस वैकेंसी के लिए। यानी कि ये वैकेंसी जो है सभी स्टूडेंट के लिए है, लेकिन इसमें आईटीआई मांगा गया है इस फील्ड में। जिस फॉर्म जिस पोस्ट पर अगर आप जाना चाहते हैं उस फील्ड में आईटीआई आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे। और आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी SSC Constable GD की तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए प्रैक्टिस सेट अगर आप सभी परचेज करना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन का आप सभी इस बुक को परचेज कर सकते हैं। इस बुक के अंतर्गत 20 प्रैक्टिस सेट, इसके अलावा 8 प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर और बत्तीस सौ प्लस बहुविकल्पीय प्रश्न दिए गए हैं। तो ये बुक जो है प्रैक्टिस सेट के लिए बेस्ट होने वाला है। और आप सभी को पता है कि SSC GD की तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस सेट लगाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा चक्षु पब्लिकेशन का कंप्लीट गाइड और प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बैंक भी मिलता है, तो आप सभी इन तीनों बुक को परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, या इसके अलावा आप सभी अपने नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को परचेज कर सकते हैं। ये तीनों बुक आपको SSC GD की तैयारी के लिए बेस्ट बुक होने वाला है। और दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो ये वैकेंसी है इसमें पोस्ट की संख्या काफ़ी कम है, तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो आप इसमें जो है भाग ले सकते हैं, यानी कि इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। और साथ में साथ आईटीआई भी इसमें मांगा गया है। तो दोस्तों I hope आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी सवाल है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।